जैसा कि मैंने कल शाम को ट्वीट करके बताया था कि आज एक बहुत ही संसनी खेज ख़बर मैं आप सब के सामने रखने वाली हैं तो मैं सभी मीडिया के साथियों से देश भर के लोगों को ये बताना चाती हूँ कि भारतिय जन्ता पार्टी ने मेरे एक बहुत व्यक्तिगत करीबी व्यक्ति के माध्यम से मुझे भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन करने के लिए अप्रोच किया मुझे ये कहा गया कि या तो मैं भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन कर लूँ अपना पुलिटिकल करियर बढ़ा लूँ और अगर भारतिय जन्ता पार्टी नहीं जॉइन करी तो आने वाले एक महीने में इडी द्वारा मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा ये एक मेरे बहुत करीबी विक्ति के माध्यम से मुझे बताया गया उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी और भारतिय जन्ता पार्टी ने अपना मन बना लिया है कि आम आदमी पार्टी को और उसके सभी नेताओं को अब वो कुचलना चाते हैं खतम करना चाते हैं पहले उन्होंने आम आदमी पार्टी के सारे शीश नेत्रित्व को अरेस्ट करके जेल में डा दिया पहले सतेंद्र जेन जी की गिरफतारी हुई फिर मनीश सिसोदिया जी की गिरफतारी हुई फिर संजय सिंग जी की गिरफतारी हुई और अब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल जी को भी गिरफतार कर लिया गया है अब भारतिय जनता पार्टी का ये इरादा है कि आने वाले दो महीने में लोकसभा चुनाव से पहले वो आम आदमी पार्टी के चार और नेताओं को गिरफ्तार करने वाले हैं वो मुझे गिरफ्तार करेंगे वो सौरभ भादवाज को गिरफ्तार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफ्तार करेंगे और वो राघव चड़ा को गिरफ्तार करेंगे भारती अजनता पार्टी ने ये उम्मीद करी थी कि अर्विंद केजरिवार जी की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी बिखर जाएगी, आम आदमी पार्टी तूट जाएगी, आम आदमी पार्टी का मुराल दाउन हो जाएगा क्योंकि आम आदमी पार्टी का अब सारी senior leadership जेल में हैं हिरासत में हैं लेकिन संडे की राम लीला मैदान की rally के बाद जहां पे दिल्ली भर और देश भर से लाखों लोग आएं पिछले 10 दिन से आम आदमी पार्टी के सडक पर चल रहे संघर्ष के बाद अब भारतिय जनता पार्टी को लगता है कि आम आदनी पार्टी के टॉप चार leaders को गिरफतार करना काफी नहीं था अब आने वाले समय में अगले बड़े चार नेताओं को जेल में डाला जाएगा मुझे जेल में डाला जाएगा सौरब भादवाज को जेल में डाला जाएगा दुर्गेश प कि आम जाएगा अ बड़ahu ए।